ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। शुक्रवार के दिन करे यह एक चीज, माँ लक्ष्मी दोनों हाथों से बरसाएगी पैसा। दोस्तों, हर इंसान चाहता है कि वो करोड़पति बने, पैसे वाला बने, उसके जीवन में पैसा ही पैसा हो। इसके लिए वो काफ़ी मेहनत करता है, जी तोड़ लगाकर मेहनत करता है, लेकिन इसके बाद भी जो है कि उन्हें सफलता नहीं मिलती। उनके जीवन में धन की कमी, धन का अभाव हो जाता है। लक्ष्मी एक ऐसी देवी है जिसका स्वभाव चंचल है। माता लक्ष्मी आज एक स्थान पर तो कल दूसरे स्थान पर चली जाती है। अगर आप भी लक्ष्मी जी का बंधन करना सीख ले तो आपके जीवन में कभी भी धन का अभाव नहीं होगा। तो दोस्तों, मैं आपको कुछ खास उपाय बताऊंगा जिन्हें शुक्रवार के दिन करने से माँ लक्ष्मी दोनों हाथों से आप पर बरसाएंगी पैसा। क्योंकि दोस्तों, आप कितने भी सज्जन व्यक्ति क्यों न हो, आप कितने भी गुणवान व्यक्ति क्यों न हो, आप कितने भी संस्कारी क्यों न हो, अगर आपके पास पैसे नहीं है, रुपये नहीं है, आपके पास धन नहीं है, तो लोग आपकी इज्जत नहीं करते। इन सभी गुणों के साथ आपके पास धन का होना बहुत ज़रूरी है। अगर हमारे पास धन नहीं है तो हमारा जीवन नर्क जैसे बीतता है। इसलिए दोस्तों, धन प्राप्त करने के लिए जो मैं उपाय आपको बताऊंगा उसे ज़रूर करना, क्योंकि ऐसे गुप्त उपाय ही व्यक्ति को सक्सेसफुल होने में सहायक होते हैं। तो दोस्तों, हम देखेंगे कि शुक्रवार के दिन खासकर वह कौन सी चीज़ आपको करना है जिससे माँ लक्ष्मी की कृपा आप प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, शुक्रवार का दिन धन की देवी माँ लक्ष्मी की आराधना के लिए विशेष होता है। मान्यता है कि इस दिन माँ लक्ष्मी की विधि विधान से पूजा करने से जीवन में धन धान्य की कोई कमी नहीं रहती। इसलिए इस दिन कुछ विशेष उपायों को करके माँ लक्ष्मी की कृपा प्राप्त की जा सकती है। तो दोस्तों, शुक्रवार के दिन आपको क्या करना है? शुक्रवार के दिन धन प्राप्ति के लिए एक लाल रंग का कपड़ा ले और इसमें सवा किलो साबुत चावल रखे। फिर चावल की पोटली बनाकर उसे हाथ में लेकर ओम श्रीम श्रीय नमः मंत्र की पांच माला जाप करे। फिर इस पोटली को घर की तिजोरी या जिस स्थान पर धन रखते हैं वहां रख दे। कहते हैं कि ऐसा करने से धन प्राप्ति के प्रबल योग बनते हैं। साथ ही दोस्तों, शुक्रवार के दिन शाम के समय गाय के घी का दीपक घर के ईशान कोण में जलाने से पैसों से संबंधित परेशानियां दूर की जा सकती है।
इस दीपक में थोड़ा सा केसर डालें और रुई की जगह पर लाल रंग की सूती धागे का प्रयोग करें। शुक्रवार के दिन और एक उपाय भी आप कर सकते हैं। एक पीला कपड़ा ले, उसमें पांच कौड़िया ले, क्योंकि कौड़िया माँ लक्ष्मी को अति प्रिय है। उसमें कुछ सिक्के डाले, इन सबको एक कपड़े में बांधकर तिजोरी में या गले में रख दे। ऐसा माना जाता है कि इसके प्रभाव से कुछ ही दिनों में धन संबंधी सभी समस्याएं समाप्त हो जाती है। साथ ही दोस्तों, शुक्रवार के दिन मां लक्ष्मी की विशेष कृपा पाने के लिए हाथ में पांच लाल रंग के फूल लेकर माता का ध्यान करें। इसके बाद माता लक्ष्मी को प्रणाम करते हुए उनसे सुख समृद्धि की प्रार्थना करें। इसके बाद इन फूलों को तिजोरी या अलमारी में रख दे। साथ ही दोस्तों, शुक्रवार के दिन माँ लक्ष्मी को लाल वस्त्र, लाल बिंदी, लाल चुनरी और लाल चूड़ियाँ अर्पित करना बहुत ही शुभ माना जाता है। दोस्तों, अगर शुक्रवार के दिन आप यह उपाय करते हैं तो आपकी धन से जुड़ी दिक्कतें दूर होनी शुरू हो जाएगी। आपकी नौकरी, व्यवसाय और तरक्की में जो बाधाएं आ रही है वो दूर होनी शुरू हो जाएगी और आपके जीवन में पैसे का आगमन होगा। माँ लक्ष्मी की कृपा आप पर शुरू हो जाएगी। कहते हैं कि शुक्रवार के दिन अगर आप यह उपाय करते हैं तो इसका बहुत ज़्यादा लाभ होता है। माता लक्ष्मी दौड़े दौड़े आपके घर चली आती है। तो दोस्तों, शुक्रवार के लिए जितने भी उपाय मैंने आपको बताए उनमें से किसी भी एक उपाय को करके आप माता लक्ष्मी की विशेष कृपा प्राप्त कर सकते हैं, जिससे माँ लक्ष्मी दोनों हाथों से आप पर बरसाएंगी पैसा।